केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी से कहा है कि राहुल गांधी माफी मांगे। राहुल गांधी के माफी मांगने को लेकर सत्ता पक्ष इन दिनों लगातार सड़क से संसद तक सवाल खड़ा कर रहा है। स्मृति ईरानी ने कहा कि जिस देश ने हमें गुलाम बनाया उसी देश की तारीफ कर रहे हैं राहुल गांधी। जी हाँ, दरअसल देखिए मॉनिटर स्क्रीन की तरफ अगर आप देखेंगे तो देखिए खबर ये है, जिस देश ने बनाया था गुलाम उसी से मदद मांग रहे हैं राहुल गांधी। स्मृति ईरानी बोली टुकड़े टुकड़े गैंग के समर्थक। तो देखिए सीधे तौर पर यह कहा जा रहा है कि मौजूदा समय में जो है माफी राहुल गांधी को मांगनी पड़ेगी। संसद के सत्र के बीच में केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने कांग्रेस सांसद राहुल गांधी पर उनके लंदन में दिए गए बयान पर निशाना साधा। स्मृति ईरानी ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, राहुल गांधी ने एक ऐसे देश में जाकर विदेशी ताकतों का आह्वान किया जिस देश का इतिहास भारत को गुलाम बनाने का रहा है। और देखिए लगातार अगर हम देखें कि केवल केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी नहीं, भारतीय जनता पार्टी के तमाम ऐसे मंत्री हैं जो ये लगातार कह रहे हैं कि राहुल गांधी ने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में जो बयान दिया था लंदन में जाकर, वो किसी भी लिहाज से ठीक नहीं है। राहुल गांधी ने क्या कहा था? राहुल गांधी ने कहा था कि भाई संसद में जो विपक्षी पार्टी के नेता हैं उन्हें बोलने नहीं दिया जाता, उनके माइक को ऑफ कर दिया जाता। तो ये कहा जा रहा है सत्ता पक्ष की तरफ से कि राहुल गांधी ने यहाँ की यानी कि भारत हमारे देश की जिस तरीके की बातें लंदन में की है वो किसी भी लिहाज से ठीक नहीं है। अब क्या राहुल गांधी माफी मांगेंगे, ये एक सबसे बड़ा सवाल है। लेकिन सवाल ये भी खड़ा हो रहा है कि क्या आने वाले वक्त में राहुल गांधी के इसी बयान पर अगर सियासत हुई तो कांग्रेस पार्टी को राहुल गांधी के इसी बयान पर नुकसान उठाना पड़ेगा। क्या लगता है आप लोगों को? कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।